नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज हम डिस्कस करेंगे ऐसे सुपर फूड के बारे में जिसे विंटर में ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। हम डिस्कस करेंगे Flax seeds के बारे में, अलसी के बीज के बारे में, ठीक है। तो Flax seeds की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे जो है विंटर में यूज़ किया जाता है। इसके हेल्थ benefits बहुत ज़्यादा हैं, हम वो भी डिस्कस करेंगे। पर सबसे ज़्यादा जानना ये ज़रूरी है कि इसके Side Effects भी होते हैं। अगर हम इसे रॉन्ग वे से, रॉन्ग टाइम में और रॉन्ग अमाउंट में कंज्यूम करते हैं तो इसके Side Effects भी काफ़ी होते हैं। और इसके अलावा किन लोगों को ये कंज्यूम नहीं करना चाहिए उस बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो बात करते हैं Flax seeds को सुपर फूड क्यों कहते हैं। इसे फंक्शनल फूड की कैटेगरी में भी लाते हैं। फंक्शनल फूड वो होते हैं जो कि जिनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, तो इसलिए उनको एक्सेस में कंज्यूम नहीं करना चाहिए। इसका एक अमाउंट होता है, जैसे मेडिसिन की एक डोज होती है तो इसका भी एक अमाउंट होता है। हम लोग ये सोचते हैं कि विंटर में जितना मर्ज़ी कंज्यूम कर लो और इसको, इसके हेल्थ benefits बहुत ज़्यादा हैं तो हम इसे बहुत एक्सेस में खाना शुरू कर देते हैं, तो इस, जिससे कि Side Effects भी होते हैं, ठीक है। अच्छा, तो इसे सुपर फूड क्यों कहते हैं? क्योंकि ये प्रोटीन रिच है और फाइबर रिच है। इसमें B one, B six, folate, omega three fatty acid तो ऑफ कोर्स है ही, ठीक है। तो जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए बहुत अच्छा सोर्स है इसका Flaxseed कंज्यूम करने का, to get omega three fatty acid, जो कि हमारी जॉइंट्स के लिए, हमारे हार्ट के लिए, हमारी हेयर, स्किन और जो है हमारा आर्थराइटिस की प्रॉब्लम भी सॉल्व करता है, तो और कैंसर प्रिवेंटिव भी है। तो इसलिए जो है इसमें ओमेगा थ्री फैटी एसिड है, magnesium है और फाइबर रिच होने की वजह से Constipation भी प्रिवेंट करता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कार्डियोप्रोटेक्टिव प्रॉपर्टी के बारे में, क्योंकि इसके अंदर जो है फाइटोस्टेरोल है जो प्रिवेंट करता है एक्सेस कोलेस्ट्रॉल फॉर्मेशन को इंटेस्टाइन में। अगर एक्सेस कोलेस्ट्रॉल बनना शुरू हो जाता है तो उसकी फॉर्मेशन को प्रिवेंट करता है। सेकंड जो ए एल ए है उसका फंक्शन ये है कि वो एल डी एल तो है वो डिक्रीज़ करता है और एच डी एल जो है वो इंक्रीज़ करता है, तो इसलिए जो है ये कार्डियोप्रोटेक्टिव कहा जाता है। इसके अलावा जो है कैंसर को प्रिवेंट ये कैसे करता है, क्योंकि आपको पता है हमारी बॉडी में जो है फ्री, फ्री रेडिकल्स बनते रहते हैं, जो कि एक नेचुरल फिनोमेनन है, और फ्री रेडिकल की वजह से सेल डैमेज होते हैं। बट अगर एक्सेस में ये प्रोसीजर शुरू हो जाए तो इससे जो है कैंसर होने की संभावना रहती है। तो सेल डैमेज को प्रिवेंट करने के लिए जो इसकी antioxidant प्रॉपर्टी है, लिग्निन और जियाजेंथिन इसके अंदर प्रेजेंट होता है, तो ये उसकी, उस antioxidant होने की वजह से जो है कैंसर फॉर्मिंग जो सेल्स होते हैं उनको प्रिवेंट करता है बनने से, ठीक है, और सेल डैमेज को भी प्रिवेंट करता है। अच्छा, इसके अलावा जो है आ, ये Constipation क्यों रिमूव करता है, क्योंकि इसके अंदर सॉल्यूबल फाइबर होता है लिग्निन, तो इस वजह से ये Constipation भी रिमूव करता है। और इसकी एंटी इन्फ्लामेटरी जो है प्रॉपर्टी होने की वजह से ये joint pain और आर्थराइटिस को भी आ, दूर करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो अब हम इसकी फर्दर बात करेंगे कि ये हमारी स्किन के लिए और हेयर के लिए कैसे इंपॉर्टेंट है। स्किन के लिए ऐसा है कि अगर हम वैसे खाने में तो इसके जो बेनिफिट मिलने हैं वो तो मिलने ही हैं, इसके अलावा इसका एक फेस स्क्रब बहुत अच्छा बनता है। अगर आप फ्लैक्सीड पाउडर को रात को सोक करके रखोगे पानी में, थोड़े से पानी में, और सुबह जिनकी ड्राई स्किन है वो थोड़ा सा ऑलिव ऑयल या आलमंड ऑयल और एक कैप्सूल जो है विटामिन ई का ऐड करें, थोड़ी सी कर्ड ऐड करें, तो उसका जो है फेस स्क्रब बहुत अच्छा बनता है। तो आप इसे स्किन अपनी स्क्रब भी यूज़ करते हैं, आ, कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है इसको हमने कंज्यूम कैसे करना है, इसको आपने स्लाइटली रोस्ट करना है लो मीडियम फ्लेम पे, फिर इसे कोर्स ग्राइंड करना है, तभी कंज्यूम करना है, क्योंकि अगर आप इसे अनप्रोसेस्ड फॉर्म में कंज्यूम करोगे तो क्या होगा, आपको स्किन एलर्जी हो सकती है, क्रैम्प्स हो सकते हैं, लूज मोशन हो सकते हैं, और जो है इसके जो हैं आपको काफ़ी Side Effects भी हो सकते हैं। तो इसको हमेशा प्रोसेस्ड फॉर्म में ही यूज़ करना चाहिए, लो मीडियम फ्लेम पे इसको रोस्ट करके कोर्स ग्राइंड करके, ठीक है। इसके अलावा ये ऑयल फॉर्म में भी मिलता है, बट वो ऑयल आप चेक करो, फ्लैक्सीड जो ऑयल है वो एक डार्क बॉटल में ही होना चाहिए और कैप्सूल फॉर्म में भी मिलता है। इसकी जो हम पाउडर फॉर्म में डोज यूज़ करते हैं वो है one tablespoon. One tablespoon means सात ग्राम के आसपास हो जाता है, जिसमें आपको प्रोटीन मिलता है 1.7 और फाइबर मिलता है 1.9, कार्ब्स हैं 2, कैलोरीज सिर्फ है 37। और इसे सबसे अच्छा वे है कि इसे गर्म पानी में आप एक डेढ़ चम्मच डाल के, क्योंकि इसको 20-30 ग्राम से ज़्यादा नहीं यूज़ करना पर डे, ठीक है। तो इसको उसमें गर्म पानी में डिज़ोल्व करके आप 2-3 ड्रॉप्स लेमन की भी डाल सकते हो जिनको एसिडिटी की प्रॉब्लम नहीं है। तो आप ऐसे कंज्यूम करेंगे तो क्या होता है, जो इसका एब्जॉर्प्शन भी क्विकली होती है और जो ये आ, आपका वेट लॉस में भी हेल्प होता है, क्यों करता है, क्योंकि ये एक फीलिंग ऑफ फुलनेस देता है, ठीक है। अच्छा, और इसको जो है आ, सबसे जो बड़ी बात हम मैंने ये बतानी है कि किन लोगों को कंज्यूम नहीं करना चाहिए। फर्स्ट, जो लोग डायबिटिक हैं, और हालांकि ये ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है, पर क्या होता है जो डायबिटिक पेशेंट होता है कई बार बहुत मेडिसिन ले रहा होता है एंटी डायबिटिक, तो उससे क्या होता है ड्रग इंटरेक्शन होता है flax seeds का, तो इसलिए उनको कंज्यूम नहीं करना चाहिए। जो blood thinners ले रहे हैं लाइक ecosprin या warfarin, उन पेशेंट को नहीं लेना चाहिए।
जो लोग एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग्स यानी कि कॉम्बीफ्लेम और ब्रूफिन बहुत ज़्यादा खाते हैं उन्हें नहीं लेना चाहिए। और इसके अलावा जो है जो hormone sensitive uterine cancer या ब्रेस्ट कैंसर के पेशेंट हैं उन्हें नहीं लेना चाहिए। Pregnant and lactating mother को भी ना है, ठीक है। और इसके अलावा जो है ऑलरेडी कोलेस्ट्रॉल कम करने की मेडिसिन ले रहे हैं उनको भी फ्लैक्सीड कंज्यूम नहीं करना चाहिए। तो ये बात फ्लैक्सीड कंज्यूम करते हुए ये बात ध्यान में रखें कि एक आप पानी बहुत ज़्यादा पिएं, hydrate yourself, keep in mind drug interactions और इसे को स्लाइटली रोस्ट करके कोर्स ग्राइंड करके इसी फॉर्म में इसको लें और जो राइट अमाउंट है कि 20 टू 30 ग्राम बस इतना ही कंज्यूम करना है, उसी फॉर्म में लें। Thank you, bye bye.